तो जैसा कि हम जानते हैं, चाहे कोई भी पेपर हो, गवर्नर जनरल वायसराय से रिलेटेड Modern History का जो ये टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। तो टाइम टू टाइम रिवीजन करना इसका ज़रूरी है और इस पर मैंने बहुत बार वीडियो बनाया भी है। अगर आपने देखा है तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो देखना इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए बात करते हैं आज के हम सभी महत्वपूर्ण गवर्नर जनरल वायसराय के बारे में। तो सबसे पहला जब स्टार्ट होता है वो है वारेन हेस्टिंग्स। वारेन हेस्टिंग्स बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे, ठीक है, जिनका कार्यकाल 1773 से 1785 तक था और एकदम वीवीआई है, याद रखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट होता है 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट पारित होता है इनके कार्यकाल में। और रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत हम जानते हैं कि कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना की जाती है, जो कि 1774 में। ये पॉइंट याद रखना, राइट। घेरे की नीति, ये कई बार पूछा गया है कि रिंग फेंस जो नीति है, रिंग फेंस की नीति किस वायसराय से संबंधित है या गवर्नर जनरल संबंधित है, तो ये आपका वारेन हेस्टिंग्स से संबंधित होगा, वारेन हेस्टिंग्स से संबंधित है। कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की जाती है 1774 में। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से 82 तक सूरत के संधि के तहत स्टार्ट होता है, सलबाई की संधि के तहत समाप्त होता है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने इसके बारे में डिस्कस किया था। जितने भी मराठा युद्ध थे, कर्नाटक युद्ध थे, अफगान युद्ध थे, मैसूर युद्ध थे, सबके बारे में एक वीडियो मैंने बनाया, प्रोवाइड कराया था, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध इनके समय में होता है 1780 से 84 तक, और सलबाई की संधि 1782 में ये जो युद्ध होता है आपका मराठा का युद्ध, ये समाप्त होता है, ठीक है। भारत में न्यायिक सेवा का जनक इनको माना जाता है, भारत में न्यायिक सेवा का जनक वारेन हेस्टिंग्स को माना जाता है। अब नेक्स्ट आता है लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस भी अपने आप में इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इनके समय की सबसे जो महत्वपूर्ण घटना के रूप में हम जानते हैं, जैसे कि आ, इन्होंने स्थायी बंदोबस्त जो स्टार्ट किया था, इसके लिए वो बहुत ज़्यादा फेमस थे, मतलब काफ़ी पेपर में क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं इनसे रिलेटेड। लेकिन इसके अलावा भी कई सारे चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे देखेंगे तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ 1790 से 92 तक इनके समय में हुआ, और श्रीरंगपट्टनम की जो संधि होती है इसके द्वारा ये समाप्त होता है यह युद्ध, ठीक है। स्थायी बंदोबस्त 1793 में इन्होंने शुरुआत किया बंगाल और बिहार में। नेक्स्ट की 5 अक्टूबर 1805 को कॉर्नवालिस की मृत्यु गाजीपुर उत्तर प्रदेश में हुई और वहीं पर इनकी कब्र भी स्थित है। तो ये ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि इनकी कब्र कहाँ स्थित है, ध्यान रखेंगे गाजीपुर उत्तर प्रदेश में, ठीक है। भारत में सिविल सेवा एवं पुलिस सेवा का जनक इनको माना जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को, राइट।
अब नेक्स्ट ये आता है कि लॉर्ड वेलेस्ली। देखिए लॉर्ड वेलेस्ली का जो कार्यकाल रहा सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच ईस्वी तक, सहायक संधि की शुरुआत इन्होंने सत्रह सौ अंठानवे में किया, ठीक है, जिसमें सबसे पहला हैदराबाद के जो निजाम थे सत्रह सौ अंठानवे और अठारह सौ, मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे, तंजौर सत्रह सौ निन्यानवे, अवध अठारह सौ एक में, पेशवा अठारह सौ दो, भोसले अठारह सौ तीन, सिंधिया अठारह सौ चार। तो इस तरह से सहायक संधि को स्वीकार अलग-अलग, अ, क्षेत्रों ने किया था, ठीक है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में इन्हीं के समय में हुआ एवं बसीन की जो संधि हुआ अठारह सौ दो में, ये भी इनके समय की घटना है। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था अठारह सौ तीन से अठारह सौ पाँच के समय में, ये याद रखेंगे लॉर्ड वेलेस्ली के समय में। कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना होती है अठारह सौ ईस्वी में, दस जुलाई अठारह सौ ईस्वी को। ये कई बार प्रश्न पूछा गया पीसीएस में, तो डायरेक्ट यानी यूपी पीसीएस में डायरेक्ट पूछा गया था कि कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब की गई थी, डेट के साथ पूछा गया था, तो वो चीज़ भी याद रखेंगे। नेक्स्ट आता है कि लॉर्ड हेस्टिंग्स, ठीक है, लॉर्ड हेस्टिंग्स, ऊपर हमने देखा था वारेन हेस्टिंग्स, अब यहाँ पे आते हैं लॉर्ड हेस्टिंग्स। तो अठारह सौ तेरह से अठारह सौ तेईस तक इनका कार्यकाल होता है और तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो है सत्रह सौ अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ उन्नीस तक ये चला था। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के बाद हस्तक्षेप की नीति, ठीक है, के बाद हस्तक्षेप की नीति। नेक्स्ट आता है कि अठारह सौ अठारह में पेशवा की पद, जो पद था इसको समाप्त कर दिया गया था अठारह सौ अठारह में। आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ अठारह सौ चौदह से सोलह, जो कि सुगौली की संधि के द्वारा समाप्त हुआ था, सुगौली की संधि के द्वारा, ये चीज़ याद रखेंगे। बम्बई एवं मद्रास में रैयतवाड़ी व्यवस्था को थॉमस मुनरो द्वारा लागू किया जाना अठारह सौ बीस में। नेक्स्ट की अवध एवं उत्तर पश्चिमी राज्यों में प्रांतों में महालवाड़ी व्यवस्था को लागू किया गया था, जो कि सभी के सभी लॉर्ड हेस्टिंग्स के कार्यकाल के अंदर ही हो रहा था। तो ये चीज़ याद रखेंगे, रैयतवाड़ी व्यवस्था थॉमस मुनरो और महालवाड़ी जो व्यवस्था है वो आपका अवध उत्तर पश्चिम राज्यों प्रांतों में लागू था, ठीक है। तो ये सब कुछ याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट आता है लॉर्ड विलियम बेंटिंक, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस तक बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल तथा भारत के प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में इनको जाना जाता है। बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल तथा भारत के प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में इनको जाना जाता है। अठारह सौ उनतीस में नियम सत्रह द्वारा सती प्रथा का उन्मूलन किया गया, ठीक है, धारा सत्रह के द्वारा अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का उन्मूलन। अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। ये याद रखिएगा, अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के द्वारा बंगाल का जो भी गवर्नर जनरल थे अब उनको भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, बना दिया गया। इस प्रकार अठारह सौ तैंतीस में भारत का पहला गवर्नर general Lord William Bentinck हुए, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक हुए, क्योंकि इस तरह से तो ये बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल भी हुए और उस तरह से देखा जाए तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल भी हुए, राइट। नेक्स्ट आता है कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने कर्नल सलीमन की सहायता से 1830 में ठगी प्रथा को भी समाप्त किया था। तो ये भी याद रखें, ठगी प्रथा, सत्य प्रथा दोनों इनके समय में समाप्त हुआ। अब नेक्स्ट आता है लॉर्ड एलेनबरो। तो लॉर्ड एलेनबरो का कार्यकाल 1842 से 44 तक। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध समाप्त हुआ। सिंध को 1843 ईस्वी में पूर्ण रूप से ब्रिटिश साम्राज्य में मिला दिया गया। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि सिंध को अंग्रेजों में या फिर ब्रिटिश साम्राज्य में कब मिलाया गया, 1843 में, ठीक है। और दास प्रथा का पूरी तरह से उन्मूलन 1843 में ही हुआ था, ये भी याद रखिएगा लॉर्ड एलनबरो के कार्यकाल में, ठीक है। नेक्स्ट लॉर्ड डलहौजी, तो इनके बारे में कैसे ही छोड़ सकते हैं। लॉर्ड डलहौजी द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 1848 से उनचास में हुआ। 29 मार्च अठारह सौ उनचास को पंजाब को अंग्रेजी राज्य में मिलाया गया। ऊपर में हमने सिंध देखा था 1843 में अंग्रेजों में मिलाया गया ब्रिटिश साम्राज्य में, और पंजाब को अठारह सौ उनचास में, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि व्यपगत सिद्धांत, जिसे हम लोग डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स के नाम से जानते हैं, हड़प नीति भी कहा जाता है, इसके अंतर्गत विलय किए गए राज्य कौन थे? तो सबसे पहला राज्य आता है सतारा, ये याद रखिएगा महाराष्ट्र का सतारा सबसे पहले इस पर हड़प नीति या फिर व्यपगत सिद्धांत लगाया गया था। उसी तरह से आगे आप देखेंगे अलग-अलग क्षेत्रों का अलग-अलग समय में हुआ। और सबसे इम्पोर्टेंट अवध को याद रखिएगा कि 1856 में ये कुशासन के प्रथा के द्वारा, कुशासन के आरोप के द्वारा ये साम्राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाया गया, ठीक है। भारत में रेलवे का जनक लॉर्ड डलहौजी को माना जाता है। 1843 में प्रथम रेलवे लाइन बम्बई से थाने के बीच करीब 33 से 34 किलोमीटर पर रेल का परिचालन अठारह सौ चौवन ईस्वी में कलकत्ता एवं रानीगंज के मध्य दूसरी रेल, यानी पहला 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को ये चलाया गया था और दूसरा जो था वो अठारह सौ चौवन को। भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना की गई इन्हीं के कार्यकाल में, पीडब्ल्यूडी, ठीक है। सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना डलहौजी के समय में ही हुआ। अब नेक्स्ट हम देखेंगे लॉर्ड कैनिंग, जो कि अठारह सौ छप्पन से अंठावन तक और अंठावन से बासठ तक लगातार दो कार्यकाल इनका रहा। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल एवं प्रथम वायसराय थे। जैसे कि हमने ऊपर में देखा था कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो थे वो बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल और भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। उसी तरह से यहाँ पे लॉर्ड कैनिंग भारत के अंतिम गवर्नर जनरल तथा बंगाल सॉरी प्रथम वायसराय के रूप में इनको जाना जाता है। अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम इनके समय में हुआ। अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता, बम्बई, मद्रास में तीन नए विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। कंपनी के शासन का अंत हुआ। मुगल सम्राट के पद को समाप्त कर दिया गया, ब्रिटिश क्राउन के हाथों में दिया गया था। ये चीज़ आपको पता है कि अठारह सौ अट्ठावन। तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो जाते हैं, ठीक है। लॉर्ड मेयो आते हैं, इसके बाद देखेंगे यहाँ पे कि अठारह सौ इकहत्तर में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग बनाया गया। अठारह सौ इकहत्तर में लॉर्ड मेयो के समय में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग बनाया गया। अठारह सौ पैंसठ में कलकत्ता, बम्बई, मद्रास में उच्च न्यायालय की स्थापना की जाती है। भारत में प्रथम जनगणना लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में 1872 में होता है। पहली बार जनगणना 1872 में हुआ है लॉर्ड मेयो के समय में, लेकिन नियमित रूप से 1881 से लॉर्ड रिपन के समय से प्रत्येक वर्ष, जो कि प्रत्येक 10 वर्ष पर होता है। नेक्स्ट आता है लॉर्ड लिटन। तो देखिए लॉर्ड लिटन के बारे में जान लीजिए। यहाँ पे कह रहा है कि 1878 में रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में प्रथम अकाल आयोग की नियुक्ति की गई। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 पारित, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इस एक्ट को आकाश से होने वाला वज्रपात कहा था। वज्रपात, ठीक है, किसने कहा था ये चीज़ याद रखिएगा कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी, जिन्हें हम लोग बिना ताज के बादशाह के नाम से जानते हैं, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इस एक्ट को आकाश से होने वाला वज्रपात कहा था। ठीक है, द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध 1878 से 80 ईस्वी में हुआ तथा वैधानिक जनपद सेवा का गठन 1878 में किया गया था। एक चीज़ याद रखिएगा, पूछा जाता है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किसने लागू किया तो लॉर्ड लिटन ने, और किसने समाप्त किया तो लॉर्ड रिपन ने। ठीक है, नेक्स्ट आता है कि सिविल सेवा परीक्षाओं में प्रवेश की अधिकतम आयु सीमा 21 वर्ष से घटा करके 19 वर्ष कर दिया गया, तो इनके समय में हुआ, जो कि बाद में फिर बढ़ाया भी गया था। नेक्स्ट हम देखेंगे, यहाँ पे हमारा आता है आ, हाँ लॉर्ड रिपन। तो लॉर्ड रिपन के बारे में देखिए, नियमित जनगणना 1881 से शुरू हुआ। 1872 में हमने देखा था कि लॉर्ड मेयो के समय में प्रथम जनगणना होती है, लेकिन यहाँ पे नियमित रूप से जो होता है 1881 से स्टार्ट हो जाता है। स्थानीय स्वशासन संबंधी प्रस्ताव पारित 1882 में, इसलिए रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक भी कहा जाता है। तो स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को। विलियम हंटर की अध्यक्षता में 1882 में शिक्षा आयोग का गठन, जो प्राथमिक शिक्षा से संबंधित था। ठीक है, हंटर जो कमीशन था, याद रखिएगा 1882 में शिक्षा आयोग से संबंधित, शिक्षा आयोग का संबंध खास करके इसमें प्राथमिक शिक्षा से संबंधित था ये। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1882 में जो कि समाप्त कर दिया गया, रद्द कर दिया गया था, राइट। 2 फरवरी 1883 में यूरोपियों के विरुद्ध भारतीय न्यायाधीशों द्वारा मुकदमों की सुनवाई के लिए प्रस्तावित इल्बर्ट बिल, इल्बर्ट बिल विवाद हुआ। यह श्वेत विद्रोह के नाम से प्रसिद्ध है। तो इल्बर्ट बिल से संबंधित लॉर्ड रिपन थे, ये चीज़ भी याद रखेंगे, कई बार प्रश्न पूछा जाता है। क्लियर। नेक्स्ट आता है कि लॉर्ड डफरिन। तो डफरिन से संबंधित एक प्रश्न जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना की गई थी 1885 में, वो किसके समय में हुआ? तो लॉर्ड डफरिन के समय में। डफरिन के समय में ए ओ ह्यूम के द्वारा, ए ओ ह्यूम के द्वारा जो कि रिटायर्ड सैनिक थे, इनके द्वारा 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। 1887 में डफरिन के कार्यकाल में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना की जाती है। नेक्स्ट हमारा आता है लॉर्ड कर्जन। अब देखिए लॉर्ड कर्जन भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, बंगाल विभाजन के लिए काफ़ी ज़्यादा इनको जाना जाता है। लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में गठित आयोग, इनके समय में कुछ आयोग की गठन किया गया था जो कि हम इस प्रकार है देख लेते हैं। 1900 ईस्वी में अकाल आयोग, जो कि अध्यक्षता की बात करें तो यहाँ पे अध्यक्ष इनके थे, देख, देख सकते हैं आप अकाल आयोग जो गठन किया गया 1900 में, तो एंटोनी मैकडोनाल्ड थे। 1901 में सिंचाई आयोग का गठन किया जाता तो यहाँ पे स्कॉट मिन मॉनक्रिफ थे। रेलवे आयोग की बात करें तो थॉमस रॉबर्टसन थे। 1902 में पुलिस आयोग, ये कई बार पूछा गया। पुलिस आयोग फ्रेजर जो थे, फ्रेजर यहाँ पे एंड्रूज फ्रेजर इसके अध्यक्ष थे। विश्वविद्यालय आयोग 1902 में सर थॉमस रैले थे, ठीक है। तो ये कुछ आयोग थी, इनको बारे में याद रखेंगे। नेक्स्ट आता है कि 19 जुलाई 1905 को कर्जन ने शिमला में बंगाल विभाजन की घोषणा की तथा 19 सितंबर 1905 में ब्रिटिश सम्राट ने इसकी स्वीकृति दी। तो बंगाल विभाजन की घोषणा 19 जुलाई 1905, ठीक है। अब आते हैं लॉर्ड मिंटो द्वितीय, 1905 से 1910 तक। 1907 में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन होता है। 1907 में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन होता है। मार्ले मिंटो सुधार के तहत पहली बार मुसलमानों के लिए पृथक मताधिकार तथा पृथक निर्वाचन क्षेत्रों की स्थापना की गई थी। तो ये चीज़ याद रखिएगा, किस आ, किसके द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक मताधिकार और पृथक निर्वाचन क्षेत्र की जो स्थापना की गई वो लॉर्ड मिंटो आ, जो थे आ, मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय 1910 से 1916 दिल्ली दरबार में बंगाल विभाजन रद्द करने की घोषणा की गई तथा कलकत्ता से जो राजधानी थी पहले कलकत्ता, वहाँ से दिल्ली स्थानांतरित करने के लिए घोषणा की गई 1911 में। 1911 में घोषणा हुआ था सिर्फ, 1912 में ये पूरी तरह से राजधानी बनी दिल्ली, जो कि भारत की राजधानी बनी 1912 में, ठीक है। 23 दिसंबर 1912 को दिल्ली में लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका गया। इस कांड में भाई बल मुकुंद को फांसी दी की सज़ा सुनाई गई। तो ये सब कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोस्तों जो कि बार बार पूछे जाते हैं, आप इनको जितना हो सके उतना अच्छे से याद रख लेना। नेक्स्ट हम देखते हैं लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो देखिए लॉर्ड चेम्सफोर्ड का कार्यकाल 1916 से 1921 तक रहा। 20 अगस्त 1917 में के सुधारों की घोषणा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड घोषणा के नाम से प्रसिद्ध है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है लॉर्ड रीडिंग। लॉर्ड रीडिंग 1921 से 1926 तक एकमात्र यहूदी वायसराय ये थे लॉर्ड रीडिंग, यहूदी वायसराय याद रखेंगे। 1922 में एक सर्वप्रथम आईसीएस की परीक्षा लंदन एवं इलाहाबाद में आयोजित की गई। 1 अक्टूबर 1926 को लोक सेवा आयोग का गठन किया गया लॉर्ड रीडिंग के समय में। नेक्स्ट हमारा आता है लॉर्ड इरविन 1926 से 1931 तक देसी रियासतों के संबंध में 1927 में हर हर्टोग बटलर समिति, ठीक है, बटलर समिति आपको पता ही होगा, देसी रियासतों के संबंध में चला गया था। तो बटलर समिति की नियुक्ति लॉर्ड इरविन के समय में हुआ था। साइमन कमीशन भारत पहुंचा था 3 फरवरी 1928 को इन्हीं के समय में, और गांधी इरविन समझौता हुआ 5 मार्च 1931 को, ये इन्हीं के समय में हुआ। और ये दोनों इंपॉर्टेंट है। गांधी इरविन समझौता तो कई बार पूछा गया है, डेट याद रखना 5 मार्च 1931 को, ठीक है। अब आते हैं लॉर्ड लिनलिथगो। लॉर्ड लिनलिथगो भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि इनके समय की जो भारत छोड़ो आंदोलन की घटना है वो बहुत चर्चा में है।
पहला प्रांतीय आम चुनाव 1936 से 37 में संपन्न हुआ, याद रखना, जिसमें ग्यारह प्रांतों में आठ, ग्यारह प्रांतों में से आठ प्रांतों में कांग्रेस ने सरकार बनाई, छः प्रांतों में पूर्ण बहुमत तथा दो प्रांतों में गठबंधन की सरकार बनाई। 1942 में क्रिप्स मिशन भारत आया था। इनके समय में गांधी जी ने इस निर्णय को पोस्ट डेटेड चेक कहा था। ठीक है, क्रिप्स मिशन को पोस्ट डेटेड चेक कहा था। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन, अगस्त क्रांति जिसे कहते हैं हम लोग, प्रारंभ हुआ, जिसमें करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने दिया था। 8 अगस्त 1942, ठीक है, ऑपरेशन जीरो आवर भी इसी में चलाया गया था। नेक्स्ट हम देखते हैं लॉर्ड वेवेल। लॉर्ड वेवेल 1944 से 47 तक शिक्षा सुधार हेतु सार्जेंट, आ, सार्जेंट जो योजना है, सार्जेंट योजना 1944 में चलाया गया था। जैसे ऊपर में हमने हंटर कमीशन देखा था उन्नीस सौ अठारह सौ बयासी में, उसी तरह से सार्जेंट आयोग भी चलाया गया था आपका। वेवेल योजना 1945 में प्रस्तुत किया गया। 20 फरवरी 1947 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री लॉर्ड क्लेमेंट एटली ने घोषणा की कि भारत को जून 1948 तक सत्ता सौंप देंगे। ठीक है, जून 1948 तक। नेक्स्ट आता है कि लॉर्ड माउंटबेटन 1947 से 1948। लॉर्ड माउंटबेटन ब्रिटिश भारत के अंतिम गवर्नर जनरल एवं वायसराय थे तथा स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। 3 जून 1947 को माउंटबेटन योजना घोषित हुई, जिसमें भारत विभाजन की रूपरेखा थी। 3 जून 1947 को। ठीक है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन हुए, जैसे कि यहाँ पर भी क्लियरली मेंशन किया गया, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। अब लास्ट हम यहाँ पे देखेंगे सी राजगोपालचारी। तो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल एवं स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल के रूप में सी राजगोपालचारी को जाना जाता है। ये चीज़ भी याद रखेंगे। तो कुल मिलाकर के बात किया जाए तो जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे, छोटे-छोटे चीज़ों को हमने, अ, एक समरी के रूप में देख लिया। अगर आपको इसका डिटेल वीडियो चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर मिल जाएगा। अगर आपको इसका डिटेल नोट्स चाहिए तो वो भी हमारे एप्लीकेशन पर कोर्स में अपलोड किया गया, आप उसको डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। आशा करते हैं कि आपने क्विक रिवीजन कर लिया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो चलते चलते आप ये बताओ लास्ट क्वेश्चन कि सिंध को ब्रिटिश साम्राज्य में कब मिलाया गया था, ये आप कमेंट करके बताओ ताकि मुझे पता चले कि आपने इस वीडियो को यहाँ तक वॉच किया। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.